कि अपने कीवर्ड को ओप्टिमाइस कर सकतों आपके सिंगल पोस्ट के अंदर जिसके मदसे आसानी से आप कम से कम टाइम में गूगल के अंदर आप अपने सिंगल पोस्ट को रहं करवा सकतों यह सब के बारे में जानने के लिए वीडियो देखते रहें वीडियो स्टाट करने से अभी तक आपने हमारा प्रेविश वीडियो वाच नहीं के तो वाच कर लिए इसके अंदर हमने बात किया थे किस तरह सब बिल्कुल फ्रीम में डीप में कीवर्ड रिसर्च कर सकतों इसके बाद यह वीडियो को देखिए तो आपको पता चलेगा कि आपको किस तरह से आपकी वेड़ के अंदर कीवर्ड ऑप्टिमाइस करना है तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं आपके सामने यह आपका कीवर्ड है डूफलो बेकलिंग एक बहुत ही शोट कीवर्ड है अगर आपको इस कीवर्ड के मुद्द से ऐसा करना है कि कोई पी यूजर एक कीवर्ड सेर्च करें गूगल के अंदर तो हमारा वेबसाट टोप 10 रिजट के अंदर आना चाहिए तो आपको क्या क्या करना है वह बात करेंगे सबसे पहले आप लाइए इसके बाद आपको पता चलेगा कि आपको आपकी सिंगल पूश्ट के अंदर क्या क्या करना है तो देखिए यहां पर हमने कीवर्ड लिख लिए या दूफोलो बेकलिंग इसके बाद हमें से सर्च करते हैं जैसे हम सर्च करते हैं तो यहां पर हम नीचे जाते हैं मैं आपको दिखाता हूँ कि टोप 10 रिजट के अंदर आपको हमारी वेबसाट दिखाए द जिसके मद्स से आसाने सब कम से कम टाइम के अंदर गूगल के अंदर आप अपना पोश्ट रेंग करवा सकते हो देखिए आपके सामने यहां पर वो सिंगल पोश्ट ओपन है तो सबसे बहुत करते कि आपको आपकी सिंगल पोश्ट के अंदर सबसे पहला काम क्या करना है से पहले टेकनिक है कि use keyword in post URL तो definitely आपको जो आपका main keyword है वो आपकी single post के URL के अंदर यूज करना है जैसे कि देखे आपको देखे देखा डूफलो बैगलिंग तो आपको बने इतनी कोशिच करने का आपके single post के URL के अंदर आपको main keyword keyword include हो इसके मदर से आसानी सापको एक post मिलेगा इसके मदर से आसानी सापना जो पर्टिकुलर post Google के अंदर र्यंक करवा सकते हो इसके बात का टेकनिक है इसके अंदर use keyword in post title तो जी है आपको आपके title के अंदर भी आपका जो main keyword है इसका यूज करना है इसके देखिए डूफलो बैगलिंग तो आसानी सापका जो आर्टिकल Google के अंदर र्यंक होगा इसके बात का टेकनिक है इसके अंदर की use keyword in first paragraph तो आपको बने इतनी कोशिच करने कि आपके सबसे पहले प्रेग्राप के अंदर आपका main keyword include हो इसके देखिए यहां पर आपको देखे देखा हाई पी यार डूफलो बैक लिंग तो हमारा keyword इसके अंदर include है इसके बात का टेकनिक है use keyword in header tag इसके देखिए अंदर आपको पता होगा कि header tag के अंदर h1, h2 ऐसे होता है तो आपको आपकी single post के अंदर एक header tag यूज़ करना है इसके यहां पर मैंने h2 यूज़ करके रखा है 100plus.org इसके अंदर देखिए हमारा main keyword include है do follow backlink तो आपको बने तनी कोशिच करने के आपके single post के अंदर header यूज़ करना header के अंदर आपका main keyword include हो इसके बाद आशके टेकनिक है use keyword in image alt tag तो यहां पर आपको देखिए देखिए मैं सभी वीडियो के अंदर आपको बताता रहे ताव कि आपको आपकी single post view एंदर image must use करना है image use करने के साथ-सलाब को image के यह यह ददर आपको main keyword यूज़ करना है क्यासे चक appeared here to post editing mode है तो यहां पर मैंने image को यूज़ किया है तो यहां पर आपको दिखहतेगा यह आई-उ- 길ो यह इसके अंदर आपको पता है कि आइन जो का इक सब iç hoता है वो Google के अंदर रैंक होगा इसके बाद और भी टेक निक है जैसे कि देखिए आपको आपके सिंगल पोस्ट के टेक में आपका केवड यूज करना है इसके बाद आपको आपका मेन फोकस के और तो यूज करना है यहां पर देखे आपको देखे देगा इसके साथ से आपको प्रेकल Google के अंदर रेंक होगा तो बस आपके दोइन तक थाप थांक्यू प्रोखने शुडियो झाल झाल झाल